हेलो बच्चों, हमने पिछली क्लास में इसका chapter 1 का introduction part कंप्लीट कर लिया था, जिसमें हमने बेसिक बातें देखी थी इस चैप्टर से रिलेटेड। इसमें हमने फोर प्रॉपर्टी अलग से देखी थी, दो प्रॉपर्टी हमने आइडेंटिटी और इनवर्स, दो प्रॉपर्टी उनकी दो दो पार्ट्स अलग अलग टाइप से देखे थे। उनकी डिटेल आपको देखनी ज़रूरी है बच्चों, अगर वो डिटेल नहीं आएगी तो आप एक्सरसाइज नहीं कर पाओगे। तो इसलिए exercise 1.1 करने से पहले वो पिछले वाला जो वीडियो है वो आपको देखना ज़रूरी है, जिसकी लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आज exercise 1.1 से हम शुरुआत करते हैं। exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अपने पास गिवन है, name the property under multiplication used in each of the following. इसमें फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास दे रखा minus four upon five multiply में one equal to one multiply minus four upon five equal to minus four upon five. इसको सॉल्यूशन देखते हैं बच्चों। इसका सॉल्यूशन होगा, देखो किसी भी डिजिट को वन के साथ मल्टीप्लाई करने पे वही नंबर आए माइनस फोर अपॉन फाइव, फिर इसी नंबर को किसी भी नंबर को वन के साथ मल्टीप्लाई करने वही नंबर आ रहा, तो ऐसे में अपने पास मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होगी। अब यहाँ पे लिखेंगे वन is क्या है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, क्योंकि वन को किसी भी डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करने पे वही नंबर आ जाए तो वो प्रॉपर्टी होगी अपने पास मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, जो हमने पीछे थ्योरी वाले पोर्शन में समझा था। इसमें देखो दोबारा बता देता हूँ बच्चों, आइडेंटिटी प्रॉपर्टी क्या होती है अपने पास। आइडेंटिटी प्रॉपर्टी टू टाइप की होती है, एक तो होती है एडिटिव आइडेंटिटी प्रॉपर्टी, एक होती है अपने पास multiplicative identity property. Additive identity property में अपने पास कोई भी डिजिट, कोई भी डिजिट हो सकती है, कोई भी नंबर हो सकता है यहाँ पे, उसमें अगर एडिशन करें जीरो का तो वही नंबर हमें मिलेगा। यहाँ पे अपने को वन अपॉन थ्री में जीरो ऐड किया तो वही नंबर आ रहा अपने पास। तो ये तो हो गया अपने पास एडिटिव आइडेंटिटी, जिसमें कोई भी डिजिट में हम जीरो ऐड करने पे और वन अपॉन टू हमें मिले। अगर मल्टीप्लिकेशन में ऐसा हो रहा हो तो कोई भी डिजिट को वन के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे और वही नंबर आए तो वो होगा मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी प्रॉपर्टी। अब ये माइनस का है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे वही नंबर आएगा, माइनस है तो माइनस वाला ही आएगा। तो वन यहाँ पे क्या है, वन is multiplicative identity है, मतलब वन को किसी भी डिजिट के साथ मल्टीप्लाई कर लो वही डिजिट आने वाली है। तो यहाँ पे लिख देंगे वन is multiplicative identity. देखो यहाँ से इसके साथ मल्टीप्लाई किया वही नंबर आया, वन को इसके साथ मल्टीप्लाई किया वही नंबर आया, तो ये क्या हो गया, वन is multiplicative identity. इसके बाद सेकंड क्वेश्चन हमने देखा था, सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन में अपने को दे रखा है thirteen upon seventeen minus two upon seven equal to minus two upon seven is equal to minus thirteen upon seventeen. ये अपने पास होती है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कैसे होती है अभी समझाता हूँ आपको। introduction part में हमने देखा था ये A B is equal to B A, ये अपने पास कोई रिजल्ट आ जाए तो ये अपने को कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी शो करेगा। अगर ये रिजल्ट अपने पास ए और बी को मल्टीप्लाई करेंगे और रिवर्स इसका उल्टा, यहाँ पे बी और मल्टीप्लाई में ए, अगर वही नंबर आ रहा वापस अपने पास तो वो होगा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। यहाँ पर ऐसा ही हो रहा है, यहाँ थर्टीन अपॉन सेवनटीन ये ए है और ये अपने पास बी है, तो पहले ए बी था, अब बी पहले आ गया फिर ए बाद में आया, तो यहाँ पे अपने पास हो गई कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ये अपने पास इसका सूत्र होता है, फॉर्मूला। इसका थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, nineteen upon twenty nine multiply में twenty nine upon nineteen equal to one. ये होगा यहाँ पे अपने पास मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी। ये कैसे होगी अपने पास मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी, इसको हमने थ्योरी वाले पोर्शन में समझा था। इसमें इनवर्स प्रॉपर्टी अपने पास टू टाइप्स की होती है, एक तो होती है एडिशन में होती है, एक मल्टीप्लिकेशन में होती है। अगर इनवर्स में अपने को एडिशन वाला पोर्शन ले लेना तो इसका अपने को A is equal to minus A लेना होगा। अगर यहाँ पे वन अपॉन थ्री आ रहा है तो अपने पास इसका क्या लेंगे, अगर ये पॉजिटिव है तो इसका माइनस लेंगे, अगर माइनस आ रहा तो इसका जैसे यहाँ पे हमने प्लस लिया तो यहाँ पे अपने पास माइनस आया, और माइनस का वन अपॉन सिक्स लिया तो अपने पास प्लस का वन अपॉन सिक्स, जस्ट इसके अपोजिट लेना अपने को, तो वो होती है अपने पास एडिटिव इनवर्स प्रॉपर्टी। ऐसे सेम अपने पास मल्टीप्लिकेशन इनवर्स प्रॉपर्टी में होता है। ए ए का अपने को इनवर्स करना है यहाँ पे, तो यहाँ पे फाइव अपॉन हमने यहाँ पे लिखा वन, तो इसको हम लिख सकते हैं वन नीचे वाला वो ऊपर चला जाएगा, ऊपर वाला वो हमेशा नीचे आ जाएगा। जस्ट इसके इन्वर्स करना है इसका, वन अपॉन टू तो टू ऊपर चला गया और वन इसके नीचे आ गया, तो वन अपॉन टू का inverse multiplicative inverse property, multiplicative inverse होगा टू अपॉन वन, और फाइव का अपने पास मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा वन अपॉन फाइव। ऐसे अपने पास अगर हम जेड की बात करें, जेड की पूछेंगे तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, वन अपॉन जेड होगा। क्यों होगा, क्योंकि इसके नीचे हमने वन मान लिया और वन को ऊपर ने वन लिखा और जेड इसके नीचे लिखा, तो डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में कन्वर्ट हो जाता है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसलिए अपने पास यहाँ से अपने पास ये नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी नाइन और ट्वेंटी नाइन को ऊपर लिखा, नाइनटीन को वन लिखा, इसको कैंसिल होने के बाद यहाँ से अपने पास वन बचता है, तो वन अपने पास क्या है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी। ऐसा ही यहाँ पे किया हमने, लास्ट में ये कैंसिल होके अपने पास ए और वन अपॉन ये आपस में कैंसिल होके और वन आ जाता है। इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, वन अपॉन टू और इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू अपॉन वन, ये कैंसिल हो गया आपस में, वन अपॉन वन, वन आ जाता है अपने पास। तो ये अपने पास मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टी हो गई। अब इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन सेकंड गिवन अपने पास, tell what property allow you to compute one upon three multiply में ब्रैकेट में six multiply four upon three as one upon three multiply में सिक्स मल्टीप्लाई में फोर अपॉन थ्री। ये अपने पास प्रॉपर्टी होती है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन। कौन सी प्रॉपर्टी होती है देखते हैं एक बार। यहाँ पे हमने ए लिखा, यहाँ पे बी मल्टीप्लाई में सी लिखा। अगर अपने पास इसको इसको एक साथ लिखेंगे ए मल्टीप्लाई बी और मल्टीप्लाई सी, अगर ऐसा अपने को रिजल्ट मिलेगा तो वो होता है अपने पास कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो इसके साथ मैच करके देखते हैं। ए की जगह अपने पास लिखा one upon three multiply B की लिखा हुआ अपने पास सिक्स, सी की वैल्यू पुट कर रखी है four upon three equal to. अब यहाँ से बनाएंगे हम, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो वन अपॉन थ्री मल्टीप्लाई में सिक्स और इसको अकेला लिख देंगे फोर अपॉन थ्री। अब यही रिजल्ट अपने को सेम मिल रहा है यहाँ से one upon three multiply six multiply four upon three, अब फाइनल रिजल्ट मिला अपने को वन अपॉन थ्री मल्टीप्लाई में सिक्स मल्टीप्लाई फोर अपॉन थ्री, इसलिए अपने पास ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हुई। अब इसका थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन अपने पास the product of two rational number is always a, तो वो होंगे rational number. The product of two rational number is always rational number. कैसे? अपने पास सभी इंटीजर से मिलकर रेशनल नंबर बनता है। रेशनल नंबर इंटीजर नंबर होते हैं अपने पास जीरो वन टू थ्री फोर और इनफाइनाइट तक। इधर इधर अपने पास माइनस वन माइनस के टू माइनस के थ्री माइनस के फोर इधर, और ये अपने पास फ्रैक्शन में भी होते हैं क्योंकि इनके नीचे हम वन भी लिख सकते हैं, तो एक फ्रैक्शन वैल्यू भी हो गई। तो सभी फ्रैक्शन वैल्यू जिसमें जीरो भी इंक्लूड होता हो और प्लस पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो और फ्रैक्शन सभी वैल्यू इंक्लूड होती हैं, वो अपने पास रेशनल नंबर होता है। रेशनल नंबर वो रेशनल नंबर होता है अपने पास। तो अपने पास कोई भी प्रोडक्ट करके देख लेते हैं हम। अगर टू को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स, ये जो सिक्स नंबर है इसी नंबरों में से बीच में से आया है। देखो फोर के बाद फाइव और सिक्स, क्योंकि यहाँ तो इनफाइनाइट होता है और यहाँ पे इनफाइनाइट। किसी भी दो चीज़ का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, किसी भी दो नंबर को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास सिक्स आएगा। दो रेशनल नंबर लिए, इनका मल्टीप्लाई करने पे भी अपने पास एक रेशनल नंबर आ रहा है, तो वो अपने पास रेशनल नंबर हुआ। देखो यहाँ पे हमने इंटीजर का टू लिया और इंटीजर का ही थ्री लिया, तो दोनों अपने पास इसी नंबरों से है, तो अपने पास जो फाइनल रिजल्ट आया वो भी अपने पास क्या है, इन्हीं इंटीजर्स में से है, तो ये अपने पास रेशनल नंबर हो, क्योंकि सभी इंटीजर्स नंबर रेशनल नंबर होती हैं।
ऐसे ही में एक एग्जांपल माइनस का लेके देखते हैं। माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन के साथ, तो थ्री को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री को वन के साथ करेंगे तो अपने पास आएगा थ्री, और माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होगा तो प्लस। तो ये जो प्लस के थ्री हैं वो भी इन्हीं नंबरों में से हैं, ये देखो यहाँ से। तो अपने पास हमने कोई भी रेशनल नंबर दो को मल्टीप्लाई करेंगे हमें रेशनल नंबर ही मिलेगा लास्ट में। तो यही क्वेश्चन पूछा अपने को, the product of two rational number. अगर दो रेशनल नंबर को प्रोडक्ट करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो हमें जो प्राप्त होगा ऑलवेज हमेशा के लिए वो अपने पास रेशनल नंबर ही प्राप्त होगा। तो यहाँ पे अपने को ये फिल इन ब्लैंक करना है, the product of two rational number is always a rational number. इसी के साथ बच्चों अपनी ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। अगर वीडियो आपको ये पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट के ज़रिए अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो। थैंक यू दोस्तों।